नमस्कार दोस्तों, रामायन में भगवान श्री राम, माता सीता, लक्षमन और वीर हनुमान के अलावा कई महत्वपूर्ण चरित्रों का वर्णन मिलता है, जिसमें लंकापती रावन और उसके पुत्र मेघनाद भी थे, मेघनाद का एक नाम इंद्रजीत भी था, दोनों न उसको पराक्रम और बहादुरी के लिए दिये गए थे, राम और रावन के बीच युद्ध में लक्षमन ने मेघनाद का वद्ध किया था, लक्षमन ने अपने बान से मेघनाद का सिर धड़ से अलग कर दिया था, लेकिन सुलोचना के सतीत्व परीक्षा के समय, मेघनाद का कटा हुआ सिर भी जोर-जोर से हंसने लगा था जिसकी कथा इस प्रकार है सुलोचना मेघनात की पत्नी वह भगवान विश्णु के शेश नाग वासुकी की पुत्री थी चूंकि लक्षमन शेश नाग के ही अवतार थे इसलिए वे सुलोचना के पिता वह मेघनात के ससुर लगते थे सुलोचना को नाग कन्या कहा जाता था वह कुछ पुस्तकों के अनुसार उसका नाम प्रमीला भी बताया गया है युद्ध भूमी में जब मेघनात लक्षमन के हाथों वीरगती को प्राप्थ हो गया था तब सुलोचना अपने पती के शरीर के साथ सती हो गई थी हालांकि इस कथा का उलेख न तो वालमी की रचित रामायन वह ना ही तुलसीदास रचित रामचरित मानस में मिलता है कुछ अन्य भाषाओं मुख्यतया तमिल भाषा की कथाओं में इसका प्रमुक्ता से उलेख मिलता है इसलिए आज हम आपको सुलोचना का चरित्र व उसके सती होने की कथा के बारे में बताएंगे तीसरी बार युद्ध में जाते समय मेगनात को यह जहात हो गया था कि श्रीराम वलक्षमन कोई साधारन मानव नहीं अपितु स्वयम नारायन का रूप है तो वह अपने माता पिता वह सुलोचना से अंतिम बार मिलने आया वह अपने माता पिता से मिलकर जाने लगा तब उसने सुलोचना को देखा सुलोचना से वह इसलिए नहीं मिलना चाहता था क्योंकि उसे लग रहा था कि कही सुलोचना के आंसु देखकर वह भी भावुक हो जाएगा वह युद्ध में कमजोर पड़ जाएगा किन्तु जब उसने सुलोचना का मुख देखा तो अचमभित रह गया सुलोचना के आँख में एक भी आंसू नहीं था तथा वह अपने पती को गर्व से देख रही थी हालां कि उसे भी पता था कि आज उसका अपने पती के साथ अंतिम मिलन है लेकिन एक पती ब्रताव कर्तव्य निष्ठ नारी होने के कारण उसने अपने पती को युद्ध में जाने से पूर्व उनके कर्तव्य में उनका साथ दिया वो अपनी आख से एक भी आंसू नहीं गिरने दिया जब लक्षमन मेघनात का वध करने जाने लगे तब भगवान श्री राम ने लक्षमन से कहा कि चूंकी सुलोचना एक पती व्रता नारी है इसलिए मेघनात का मस्तक भूमी पर ना गिरे इसलिए जब लक्षमन ने मेघना मेघनात वीरगति को प्राप्त हो चुका है इसी उद्देश्य से उन्होंने मेघनात की दाहिनी भुजा को काट कर धनुषबान से सुलोचना के पास पहुंचा दिया जब सुलोचना ने मेघनात की भुजा देखी तो उसे अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हुआ उस उस भुजा से युद्ध का सारा वृतांत लिखने को कहा उसके बाद एक कलम की सहायता से मेघनात की भुजा ने युद्ध में घटित हुई हर घटना का वृतांत सुलोचना को लिखकर बता दिया इसके बाद सुलोचना अपने पती की भुजा लेकर रावन के पास पहुं की किन्तु रावन ने शत्रु के सामने याचना करने से मना कर दिया। चूंकि राम एक मर्यादा पुरुषोत्रम पुरुष थे वह उनकी सेना में ऐसे अनेक धर्मात्मा थे। इसलिए उसने सुलोचना को स्वयम श्री राम के पास जाकर मेघनात का मस्तिश्क लेकर आने की आज्या दे दी। सुलोचना लंका नरेश से आज्या पाकर श्री राम की कुटिया की और प्रस्थान कर गई। जब सुलोचना भगवान श्री राम के पास पहुंची तो श्री राम वह उनकी सेना के द्वारा उनका उचित आदर सम्मान किया वह श्री राम ने उनकी शंका थी कि आखिर सुलोचना को यह सब कैसे जहात हुआ। तब सुलोचना ने मेघनात की भुजा के द्वारा उसे सब बता देने की बात बताई। यह सुनकर मुख्यतया वानर राजा सुग्रीव हत प्रभ थे। वह उन्होंने सुलोचना से मांग की कि यदि उसके पतिवर धर्म की आज्या देकर उसे सब के सामने हसने को कहा। इतना सुनते ही मेघनात का कटा हुआ सिर जोर-जोर से हसने लगा। सब यह देखकर आश्चर्य में पढ़ गए किन्तु भगवान श्री राम सुलोचना के स्वभाव वशक्ति से भलीभांती परिचित थे। उन्होंन इसलिए उस दिन कोई युद्ध नहीं हुआ था। अपने पती का कटा हुआ सिर लेकर सुलोचना लंका आ गई। वशमुंद्र किनारे सभी मृत सैनिकों वव मेघनात की अर्थी सजा गई। सुलोचना धधकती अगनी में अपने पती का सिर लेकर बैठ गई। वश सभी क सामने सती हो गई